मुझे मौत से कोई डर नहीं लगता लेकिन मुझे मरने की भी कोई जल्दी नहीं है क्योंकि मरने से पहले जिन्दगी में बहुत कुछ करना बागी है ऐसा कहना है महान और अद्भुत वैज्ञानिक इस्टीफन हौकिंग का जिसके सरीर का कोई भी अंकाम नहीं करता वो चल नहीं सकते वो बोल नहीं सकते वो कुछ कर नहीं सकते लेकिन फिर भी जीना चाहते हैं इस्टीफन का कहना है कि मृत्तु तो निश्चित है लेकिन जन्म और मृत्तु के बीच कैसे जीना चाहते हैं वो हम पर निर्भर करता है चाहे जिन्दगी जितने भी कठिन हूँ आप हमेशा कुछ न कुछ कर सकते हैं और सफल हो सकते हैं इस्टीफन का जन्म आठ जन्वरी 1942 में इंग्लैंड के आक्सफोर्ड सहर में हुआ था जब इस्टीफन हौकिंग्स का जन्म हुआ उस समय दूसरा विस्व युद्ध चल रहा था इस्टीफन हौकिंग्स के माता पिता लंदन के हाइगेट सिटी में रहते थे जहां पर अक्सर बंबारी हुआ करती थी जिसकी वजह से वह अपने पुत्र के जन्म के लिए आउक्सपोर्ड चले आए जहां पर सुरच्छित रूप से इस्टीफन हौकिंग्स का जन्म हो सक बच्पन से ही हौकिंग्स बहुत ही एंटेलिजेंट थे उनके पिता डॉक्टर और मा एक हाउस वाइट थी इस्टीफन की बुद्धी का परजय इसी बात से लगाया जा सकता है कि बच्पन में लोग उन्हें आइंस्टीन करकर पुगारते थे उन्हें गडीत में बहुत दिल्चस्पी थी यहां तक कि उन्होंने पुराने एलेक्ट्रानिक्स उपकरणों से कम्प्यूटर बना दिया था 17 वर्ज की उम्र में उन्हें आक्सपोर्ट युनिवर्सिटी में प्रवेस ले लिया आक्सपोर्ट में पढ़ाई के दौरान उन्हें अपने दैनिक कारियों को करने में थोड़ी दिक्कत आने लगी थी एक बार इस्टिफन छुट्टिया मनाने के लिए अपने घर पर आये हुए थे तभी सीडियों से उतरते समय वो बेहोस हो गए और नीचे गिर गए सुरू में तो सभी ने कमजोरी मात्र समझ कर जादे ध्यान नहीं दिया लेकिन बार-बार इसी तरह के बहुत से अलग-अलग प्रॉब्लम्स होने के बाद जाच करवाया तो पता चला कि उन्हें कभी न ठीक होने वाली बिमारी है जिसका नाम Neuron Mortar Disease था इस बिमारी में मांस्पेशियों को निरंत्रित करने वाली सारी नसे धीरे-धीरे काम करना बंद कर देती है जिससे सरीर अपंग हो जाता है और पूरे अंग काम करना बंद कर देते हैं डॉक्टर का कहना था कि इस्टिफन अब सिर्फ दो वर्ष और जी सकते हैं क्योंकि अगले दो सालों में उनका पूरा सरीर धीरे-धीरे काम करना बंद कर देगा इस्टिफन को भी इस बात से बड़ा सदमा लगा लेकिन उन्होंने कहा कि मैं ऐसे नहीं मर सकता मुझे जीवन में बहुत कुछ करना तो अभी बाकी है इस्टिफिन ने अपने बिमारी को दरकिनार कर तुरंत अपने वैग्यानिक जीवन का सफर सुरूप किया और अपने आपको पूरी तरह विज्ञान को समर्पित कर दिया धीरे धीरे उनकी ख्यात पूरी दुनिया में फैलने लगी उन्होंने अपनी बिमारी को एक बर्दान की रूप में समझ लिया था लेकिन वहीं दूसरी तरफ उनका सरीर भी उनका साथ छोड़ता चला जा रहा था धीरे धीरे उनका बाया हिस्सा पूरा काम करना बंद कर दिया बिमारी बढ़ने पर उन्हें वील चेयर का सहारा लेना पड़ा उनकी ये चेयर एक कंप्यूटर के साथ बनी है जो उनके सर, उनकी आँखो और उनके हाथों की कंपन से पता लगा लेती है कि वो क्या बोलना चाह रहा है धीरे धीरे इस्टिफन का पूरा सरीर काम करना बंद कर दिया था लेकिन उस बिमारी में एक प्लस पॉइंट भी था कि इस बिमारी से इस्टिफन सिर्फ साररी क्रूप से अपंग हो रहे थे ना कि मांसी क्रूप से उसके बाद लोग यूँ ही देखते चले गए और हौकिंग्स मौत को मात पे मात दे रहे थे उन्होंने ब्लैक होल का कॉंसेप्ट और हौकिंग रेडियेशन का महान विचार दुनिया को दिया उन्होंने अपने विचारों को और सरल्भासा में समझाने के लिए एक किताब लिखी A Brief History of Time जिसने दुनिया भर के बिज्ञान जगत में तहलका मचा दिया दोस्तो इस्टिफन हौकिंग से एक ऐसा नाम है जिन्होंने सारणिक रूप से विकलांग होने के बावजूद अपने आत्मी विश्वास के बल पर विश्व का सबसे अनुठा वैज्ञानिक बन कर दिखाया है जो विश्वा में ना केवल अध्भूत लोगों बलकि समाने लोगों के लिए प्रेड़ा बने है आपका बहमूले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई inspirational और motivational वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तो अगर आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो कृप्या चैनल को सस्क्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद